अरेकुम स्टूडेंट्स चैप्टर नबर 12 हम थियूरम कर रहे थे तो आपके पास आज एक थियूरम उसकी स्टेट्मेंट्स है एनि पॉइंट अन्दा बाइसेक्टर ओफ एंगल और बाइसेक्टर ओफ एंगल इस इक्विडिस्टें इस यह आपके पास आज गत्यूरम आम जिसकी स्टेट्मेंट है कि का क्या होगा कोई पॉइंट आप लें जो आपके पास की करेगा मतलबcheस पर हमने पॉइंट लेने हैं उस पर लेना है कि जो आपके पास कodia होगा एंगल को बाईसेक्ट करेगा कि any point on the by sector of an angle is equidistant from its arms कि उस कि लाइन के उपर जो किया करेगा by sector by sector करेगा Angle को उस point उस line पर कहीं भी हम point ले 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 उसका फासला arm से क्या होगा बराबर होगा तो सब से पहले आपके पास diagram की तरफ चलते हैं सब से पहले आपके पास है given Given में आपके पास है एक आपके पास Angle है बाउन के पास है ABC Is an Angle ABC आपके पास एक Angle है तो हम उसको Draw कर लेते हैं ये आपके पास Simple एक Angle Draw किया गया है ये आपके पास Mention किया जाएगा ये आपके पास इसकी Arm है और यह आपके पास है ए यह आपके पास है बी तो यह आपके पास सिम्पल एक एंगल है जिसको हम नाम देनेंगे ए बी और सी का अब आपके पास हमने एक लाइन ड्रा करने है बाइसेक्टर ड्रा करने है जो कि आपके पास है एंगल बाइसेक्टर वो आके पास given में ही है वो आके पास है उसको हम नाम दे देते हैं कि एक line आके पास है जिसको हम नाम दे देते हैं B M जो कि आके पास है B इसको आप नाम दे दें M तो second आपके पास point क्या होगा कि BM is bisector of an angle कि BM आपके पास क्या करेगी angle को bisect करेगी अब हमने क्या करना है उसके ओपर आपके पास क्या होगा दो आप point ले ले लेते हैं perpendicular draw कर देते हैं या आपके पास कोई point हम ले लेते हैं पी इस पी से हम क्या करेंगे एक perpendicular draw करते हैं BC के ओपर उसको आप नाम दे देंगे P of Q का उसके पास एक हम draw कर लेते हैं वहाँ के पास क्या होगा P of R ये भी आपके पास क्या होगा perpendicular होगा तो यहां mention कर देंगे third point आपके पास आ जाएगा P या Q perpendicular तो आपके इसको नाम दे देंगे ये आपके पास है Q ये आपके पास है R अब P क्यों आपके पास किस पर perpendicular है B of C आउम पर और आपके पास जो number 4 हम लिखेंगे आपके पास क्या हैगा P of R वो perpendicular किस के ओपर वो आपके पास आजाएगा A of B दोबारा देख लें कि सबसे पहले हमारे पास जो given है वो के पास है कि एक angle है जिसको आपने नाम दे दिया A, B, C उसके पास हमने क्या किया कि हमने angle bisector draw किया जिसने angle को दो बराबर हिस्सों में टक्सीम कर दिया इसको आप नाम देंगे angle 1 यह आपके पास क्या होगा angle 2 उसके पास हमने इस bisector जो angle bisector था उसके ओपर हम को एक point ले लें हमने prove यही करना है कि कोई आप point ले लें उसका फासला आपके पास जो arms है उससे क्या होगा बराबर होगा तो वो हमने point ले लिया P उस P से हमने एक perpendicular draw किया B, C के ओपर एक draw किया हमने A, B के ओपर जो B, C के ओपर draw किया उसका आप देनाम दिया P, Q का जो आपके पास A, B पे draw होगा उसका आप देनाम दिया P, R का यहाँ के पास सारी चीजें given में हैं Now हमने prove क्या करना है Prove हमने यह करना है कि जो हमने perpendicular draw किया है वो आपके पास क्या होगा Equal होगे तो आपके पास क्या हैगा P of Q is equal आपके पास क्या हैगा P, O, R अब हम चलते हैं इसके prove की तरफ तो आपके पास आजाएंगी statement or reason बहुत ही असान आपके पास theorem है statement or reason आपके पास है दो आपके पास triangle draw बतलब जब हमने perpendicular draw की उसके पास आपके पास दो triangle बन गई एक आपके पास है B, P, R एक आपके पास है B, P, Q B, B, P, R और A यह देखने हैं आपके पास क्या आजाएगा P, B, R एक यह triangle आपके पास बन जाएगी और second आपके पास P, Q, B आपके पास triangle बन जाएगी तो हमने इन दोनों को discuss करना है कि इन triangle आपके पास क्या आजाएगा P, B, R क्रॉस पॉंट आपके पास क्याएगा ट्राइंगल P, B, आपके पास Q तो सबसे पहले आपके पास हमने देखना है कि कौन सा हिस्सा इसका आपके पास common है तो हम पहले भी डिसक्स कर चुके हैं कि कोई सी आप तीन साइड्स क्या कर लेंगे एकोर कर लेंगे तो सबसे पहले आपके पास क्या होगा कि common में जो आपके पास value है आपके पास क्या है कि B, B, P तो यहां mention कर देंगे B, B, P यापके पास इसके equal है जो कि आपके पास reason में क्या आएगा कि ये आपके पास common है दोनों का हिस्सा है तो ये आपके पास क्या होगा common होगा next आपके पास है कि angle one आपके पास angle two के बराबर है क्योंकि जब भी हमने क्या करना होगा angle by sector draw करेंगे तो वो क्या करेंगा उस angle को दो बराबर इसों में तक्सीम कर देगा तो क्यूंकि हमने ये कीजिवन में आपके पास शामिल थी कि हमने भी एम जो एक ड्रा करना एंगल बाइस सेक्टर क्या करेगा वो एंगल को दो इसों में डिवाइड करदेगा जो एंगल बनेगे एंगल वान और ट्रू दो नो क्या होंगी equal होंगे उसके बाद हमने दो perpendicular draw किये वो भी आपके पास क्या थे 90 तो आपके पास क्या आ जाएगा angle P आपके पास R B यह आपके पास equal है किसके P Q और B के क्योंगे जब भी हम perpendicular draw करते हैं तो आपके पास क्या होगा angle हमेशा क्या बनेगा 90 बनेगा इसके मतलब यह है कि आपके पास जो ट्राइंगल है P B Q आपके पास आपके पास क्या पास पास्टरीश होगा आपके पास क्या होंगी side angle angle अगर साइड एंगल अगर आपके पास होगा कोई सी तीन आपके पास पास पॉस्फरी क्लियर हो जाएं मैंकूर को P of R भी क्या होगा आपके पास P of Q के बराबर होगा reason में आप लिख देंगे कि क्रॉस पॉंटिंग जो आपके पास sides होंगी वो भी equal होंगी क्रॉस पॉंटिंग sides of triangle यह X की reason है कि अगर आपके पास 3 पास clear हो जाएं तो remaining जो आपके पास क्रॉस पॉंडिंग साइड्स हैं ट्राइंगल की वो भी क्या होंगी इकॉल होंगी